B N S section three sub section five IPC के सेक्शन थर्टी फोर में common intention को बताया गया। common intention होता क्या है? कोई भी क्रिमिनल एक्ट करने के लिए ग्रुप ऑफ़ पर्सन का समान तरीके से इंटेंशन है कि यह क्राइम किया जाएगा, क्राइम का एक्ट किया जाता है तो यह common intention के अंतर्गत आएगा। एग्ज़ाम्पल के तरीके से समझते हैं कि पाँच दोस्त है, वह एक रॉबरी करना चाहते हैं बैंक में। प्लानिंग बना लिया जाता है, एक दोस्त कार में रहेगा और जब वह लूट करके आएँगे तो कार ले जाने का काम करेगा। तीन दोस्त बैंक में जाएँगे और एक दोस्त बाहर जाकर खड़ा रहे, कोई बैंक के अंदर ना जा सके और कोई बाहर ना आ सके। यह पाँचों व्यक्ति ने अपना अपना काम बांट लिया। प्लान तो बन गया। प्लान बनते समय सभी लोगों का इंटेंशन सेम है कि हमें रॉबरी करनी है, बैंक लूटना है, यह समान तरीके से इंटेंशन है। कार लेकर वह पहुँच जाते हैं, एक अपना काम कर रहा है, दूसरा बाहर खड़े होकर देख रहे हैं कोई अंदर आए ना, कोई बाहर जाए ना। जो तीन दोस्त हैं वह बैंक में चले जाते हैं। बैंक में जाने के बाद देखा गया कि बैंक का माहौल कुछ अलग है, जो सोचे थे वैसा नहीं है, लेकिन वह अपना काम करते हैं और सभी लोगों को डराने लगते हैं। एक पैसे के पास जाता है, मैनेजर के पास जाता है और पैसे मांगने की कोशिश करता है कि इतने पैसे मुझे दे दो, जितना भी पैसा रखा है। बट मैनेजर चला, वह पुलिस को बुलाने की कोशिश करता है, जिसमें हड़बड़ी में वह एक गोली चला देता है मैनेजर पर। मैनेजर की मौत के बाद वह पकड़े गए। पकड़े जाने के बाद वह केस पहुँचा हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट में सभी लोगों को मर्डर की सज़ा दी गई, बट जो चार दोस्त थे उन्होंने क्लेम किया कि हम मर्डर के दोषी नहीं हैं, चोरी किया, हमें पता है हम चोर हैं, बट हमने मर्डर नहीं किया है। तो क्या यहाँ common intention है कि एक्ट है? एक्ट तो है, बट common intention में देखा जाएगा कि अगर कोई बड़ा क्राइम हुआ है, लाइक मर्डर हुआ है, रॉबरी भी हुई है, तो रॉबरी करते समय देखा जाएगा कि कौन लोग थे, तो पाँचों लोग थे। तो पाँचों का इंटेंशन क्या था? रॉबरी करना। क्या ये प्लानिंग में पहले से तय था कि हम मर्डर करेंगे मैनेजर का? ऐसा तो प्लान में नहीं था, बट वो धोखे से हो गया। एक की इंटेंशन थी, चारों की इंटेंशन नहीं थी। तो common intention क्या था? रॉबरी करना, बट क्या हो गया? मर्डर हो गया। तो मर्डर में एक व्यक्ति को ही सजा होगी, क्योंकि उनका इंटेंशन धोखे से ही सही लेकिन हो गया। लेकिन जब वह मर्डर होने वाला था तो किसी को पता नहीं था कि वो मर्डर होगा, दोस्तों को भी नहीं पता था या ना प्री प्लान था। तो common intention का मीनिंग है कि सभी लोगों का समान इंटेंशन था, ग्रुप ऑफ पर्सन थे, प्री प्लान था, और प्री प्लान के साथ साथ सभी लोगों का एक क्रिमिनल माइंडसेट के साथ वह क्राइम कर रहे थे।